प्रिकेटर्स की अंसुनी कहानियों के इस एपिसोड में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ आप पूर मिश्रा आज मैं आपको एक ऐसे क्रिकेटर की अंसुनी कहानी बताने जा रहा हूँ जिसका आहाली में टीम इंडिया से खेलने का सपना पूरा हुआ है जो अगर बच्पन में क्लास बंक नहीं करता तो शायद आज क्रिकेटर नहीं होता वो एक इंजीनियर था और इंजीनियर से उसने क्रिकेटर तक का सफर तय किया है वो विराट कोली की टीम का बहुत एहम खिलारी है वो विराट कोली का बहुत पसंदीदा खिलारी है जिसने अपनी इं इंडिया तक का सफर उसने तैय किया आज इसकी कहानी आपको सुनाते हैं क्रिकेटर का नाम है शावास एहमद जो की विराट पुहली का रनबाज भी है तो सबसे पर तो ये जान लीजे कि शावास एहमद मेवाद जिले के जो हर्यावा में पढ़ता है हर्याणा के मेवाद जिले के सिक्रावा गाओं के रहने वाले हैं उनके पिता एहमद जान पलवल में SDM के रीडर है वो भी एक मध्यम वरगी परिवार के मुख्या की तरह चा सबस्तुने करा दिया ताकि वो इंजिनेर बन सके पर तीन साल की डिगरी को पूरा करने में शाहवास को मैं यारा साल लग गये जिहां हमाड जान बताते हैं कि Civil Engineering की डिग्री को 3 साल यानि की 2015 में पूरा हो जाना चाहिए था पर क्रिकेट की वज़ा से ये डिग्री साल 2022 में जाकर पूरी हुई शाबाज ने एक पेपर 2022 में देकर उसे क्लियर किया वो भी अपनी मा के कहने पर ही उन्होंने डिग्री हासल की वो हमेशा अपनी मां से कहते थे कि डिग्री की चिंता मत करो युनिवर्सिटी वाले खुद बुलाकर डिग्री देंगे और हुआ भी ऐसा ही पिता बताते हैं कि इस साल जन्वरी में युनिवर्सिटी ने क्लास बंक करके जाते थे क्रिकेट खेलने एहमद जान बताते हैं कि उन्हें नहीं पता था कि फईदाबाद ने उनके बेटे का मन इंजिनिरिंग की पढ़ाई में नहीं लग रहा था शावाज प्रिकेट खेलने के लिए क्लास बंक कर जाते थे इसकी जानकारी उन्हें तब मिली जब युनिवर्सिटी की ओर से उनके पास मैसेज भेजा गया कि उनका बेटा क्लासेज नहीं ले रहा क्रिकेट और पढ़ाई में क्रिकेट को चुना एहमद जान बताते हैं कि तब उन्होंने शाहबाई से कहा कि वो पढ़ाई या क्रिकेट में से किसी एक को चुने लेकिन जो भी चुने उस पर फोकस करें तब शाहबाई ने क्रिकेट को चुना और उसी पर फोकस करने की थान ले इसके बाद वो गुड़गाओं में तिहरी स्थित क्रिकेट अकैडमी में जाने लगे वहाँ कोच मनसूर अली ने उन्हें ट्रेनिंग दे दोस्त की सलहा पर बंगाल गए फिर बन गया करिया शाहबाई के पिता ने बताया कि ग्रेजुएशन के बाद उनके दोस्त प्रमोद चंदीला उन्हें क्रिकेट खेलने के लिए बंगाल लेकर गए चंदीला भी बंगाल में क्लब क्रिकेट खेलते थे शावाद को वहाँ से घैलू टूनामेंट में बहतर प्रदर्शन करने पर बंगाल 2018-19 में रंजी टीम में जगा मिली उसके बाद 2019-20 में उनका चैन इंदिया A टीम में हो गया इसके बाद 2020 IPR आॉक्षन में RCB ने शावाद को 20 ताक रुपए के बेस प्राइज में खरीड लिया हाला कि उन्हें UAE में सिर्फ दो ही मैच खेलने का मौका मिला इसके बाद 2021 में भी वो RCB की टीम का हिस्सा रहे और फिर 2022 में RCB ने उन्हें 2.40 लाग की मोटी रकम देकर अपने साथ जोड लिया दादा को भी था क्रिकेट से प्यार एहमद जान बताते हैं कि उनके पिता भी क्रिकेट खेलते थे शावाद को भी अपने दादा की तरह क्रिकेट खेलने का शौक था उनका गाउं मेवात जिले में एजुकेशन की वजह से जाना जाता है गाउं में कई इंजीनियर और डॉक्टर है इसलिए वो चाहते थे कि शावाद भी इंजीनियर बने शावाद की छोटी वहन फरहीन डॉक्टर है शावाद का कदियर तब बदला जब उन्होंने कोलकाता से क्रिकेट खेलना शुरू क किया अपने दोस्त की सलाव पर उन्होंने कोलकाता यानि बंगाल से क्रिकेट खेलना शुरू किया क्लकाता में एक टलब और चुर्वात कि वो तपनbank क्रिकेट क्लब से वाली घाट के तुलना में हमारा क्लब बहुत चोटा है हम उनकी तरह मोटी धन्राशी नहीं खर्श कर सकते थे हमें अक्सर अपने सीनियर क्रिकेटरों को बाहर के लड़कों पर नज़ा रखने को कहा जाता था जो अफसर की तलाश में हो ऐसे ही हमारा एक क्रिकेटर प्रमोद चंदीला चोकी वर्तवार में हदियाना का खिलाड़ी है शाबास को यहां लेकर आया था जो तब इंजिरिनिंग के तीसरे वर्ष का चात्र था मुझे लगा कि जब उसके समेस्टर होंगे तब वो कुछ मैच छोड़ देगा अब जब शाबास शहर में होता है तो चौधरी के घर पर ही रुखता है उन्होंने इसको याद करते हुए बोला कि मेरे दो बेटे हैं और शाबास बिना तीसरा बेटा है वो मेरे परिवार का बल्लेबाज के रूप में किया है जिसमें वो बहुत ज़्यादा सफल भी रहे हैं एक अच्छे और राउंडर की तरह RCB ने उन्हें इस्तेमाल किया है इस बारे में भी उनके कोच चौधरी ने बताया कि उसके अंदर बच्पन से ही एक और राउंडर केपिबिलिटी थी लेकिन बंगाल की टीम में ररजी टीम में भी उसको एक स्पेशलिस देफ्टाम स्पनर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था लेकिन RCB ने उसे और निखार दिया और वहाँ पर तो वो अब बल्लेबाजी से भी मैचेस जोता रहा है तो ये थी कहानी उस क्रिकेटर की जो क की तीन साल की डिगरी 11 साल में पूरी कर पाया लेकिन जैसे ही क्रिकेट में आया आया और च्छाया नाम है शाबाज एमर उमीद करते हैं आपको रिपोर्ट पसंद आई होगी बहुत बहुत शुक्राइब इस वीडियो को देखने लिगे रोजाना आपसे मुलाखात करने क्रिकेट की हर खबर सबसे तेज सबसे पहरे दिखाते हैं खबर हो विवाद हो इंटर्वी हो या हो कोई इंसाइड स्टोरी न्यूस 24 स्पोर्स पर हर अबडेट सबसे पहले मिलेगी इसलिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें क्रिकेटमर क्लब न्यूस 24 स्पोर्स